हेलो एवरीवन, मैं प्रीति priti makeup चैनल से। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। ये वाला makeup लुक देखा कि नहीं? नहीं देखा तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां पर जाकर चेक कर लीजिएगा। आउटफिट और इयरिंग्स वगैरह थोड़ी सी चेंज हो गई है तो आप वहां पर जाकर देख लीजिएगा, लुक सेम है। सबसे पहले मैं आपको ये ब्रश दिखाना चाहती हूँ जो मैंने लिया था अमेज़न से। आप देख सकते हैं इसकी क्वालिटी, ये जो इसकी पैकेजिंग थी माइंड ब्लोइंग थी, बहुत ही अच्छी थी। और इसमें इतने सारे ब्रश थे, आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे, इसमें तीस पेयर से मतलब तीस ब्रश हैं। और इसी ब्रश को देखकर मैं लुभा गई थी, समझ लीजिए। और मुझे इसकी पैकेजिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी, तो आपको मैं अंदर दिखाती हूँ। ये देखिए कुछ इस तरह की इसकी पैकेजिंग आई थी। तो पहले मैंने क्या किया था, इन सभी ब्रश को मैंने लॉकडाउन में मंगाया था। मैं आप लोगों से झूठ नहीं बोलूंगी, लॉकडाउन में मैंने मंगाया था। तो सबसे पहले जब वो आया था तो मैंने इसे हैंड से लिया और बाथरूम में डायरेक्ट गई। इसका जो पैकेजिंग थी वो सारी मैंने निकाल के फेंक दी। फिर तुरंत मैंने इन सभी ब्रश को धुला और इसका इसके कवर को भी धुला। तीन से चार दिन मैंने इसे धूप में रखा और छठे छठे या सातवें दिन से मैं इसको यूज कर रही हूँ। तो आप लोग भी अगर कुछ मंगाइएगा तो थोड़ा सा सेफ्टी जरूरी है, इसी तरीके से रखिएगा, ठीक है। ये देखिए, और जब आप देखोगे ना इसकी पैकेजिंग माइंड ब्लोइंग थी, मैं इसको देख के इतना ज्यादा खुश हो गई थी। आप देखो इन सभी में मुझे एक अच्छी बात ये लगी, सभी में ब्रश में पॉलिथीन लगी हुई थी जो देखने में बहुत अच्छी लग रही थी। तो मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा कि उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से दिया। ब्रश की क्वालिटी ठीक ठाक है, मैं बताती हूँ क्यों, क्योंकि मैंने इसे जो है बाय किया था सेवन या सिक्स फिफ्टी रुपीज में ऐसे कुछ बाय किया था। सेवन हंड्रेड के राउंड मैंने इसे बाय किया था। और इसमें आपको मैंने इसमें इसको इसलिए मंगाया था ना, मुझे इसमें ये देखिए फैन ब्रश, पतले वाले, मोटे वाले, और एक ये पाउडर ब्रश है, फ्लैट ब्रश है। और मुझे लगा ब्लेंडिंग ब्रश बहुत ही ज्यादा है, अमेजिंग है, तो मुझे क्यों नहीं इसे लेना चाहिए। तो बस यही सोच के मैंने इसे लिया था। तो ये सेवन हंड्रेड के हिसाब से क्वालिटी अच्छी है, बट अगर आप आई makeup करना चाहते हो ना तो आपको फैन ब्रश अच्छा मिल जाएगा जो होता है काफी, लेकिन आपके हाथों में ये नहीं आ पा रहा, मेरे हाथ में अभी नहीं सेट हो पा रहा, बट अच्छा है। और ये नहीं सेट हो पा रहा तो ये वाला अच्छा है, ये पतला वाला, ये काफी ज्यादा अच्छा सॉफ्ट है, ठीक है। ये दो ब्रश मुझे अच्छे लगे। और सेकंड ब्रश इसमें है ये पाउडर ब्रश, इसमें कौन सा ब्रश लिखा उसमें, हाँ पाउडर ब्रश ही है। ये देखिए स्मूथ है, अच्छा है, बट एक चीज मैं आपको बताऊं, मेरा वाला जो ब्रश मैं यूज करती थी उसके हिसाब से इसकी क्वालिटी नहीं अच्छी है, लेकिन पैसे के हिसाब से, और वो मुझे फाइव हंड्रेड में कम मिला था, मतलब उसमें छह पेयर्स थे, तो कहाँ वो कहाँ ये, उसमें छह मिले और इसमें तीस मिले, तो जाहिर सी बात है इतना तो फर्क रहेगा ही ना, है ना। और इसके बाद ये फ्लैट ब्रश आपको मिल जाते हैं। फिर ये फाउंडेशन फ्लैट ब्रश है, फाउंडेशन फ्लैट ब्रश, हाँ क्वालिटी अच्छी है, बहुत ज़्यादा स्मूथ है, बहुत ज़्यादा, जितना मुझे नहीं चाहिए, मुझे इतना स्मूथ नहीं चाहिए। और एक ये है ब्लशर, ये है ब्लशर ब्रश। अच्छा ये सभी अच्छे हैं और मुझे बस आई शेडो वाले ब्रश मुझे नहीं समझ में आ रहे हैं, बताती हूँ क्यों। और ये कौन से ब्रश हैं? और लिप ब्रश, ये है लिप ब्रश, इसकी ये देखिए स्मूथ बहुत है, ब्लेंड बहुत अच्छे से होंगे, लेकिन अगर कॉन्टोर ब्रश की बात करेंगे तो थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी। उसके बाद एक और ब्रश आ जाता है जो है हमारा मीडियम एंगल स्टैंडिंग ब्रश, ये है, ठीक है। तो अभी मुझे इसका नहीं पता। और ये आपको ब्रो को सेट करने के लिए मिल जाता है। सेकंड इसी तरह के आपको ब्रश मिल जाते हैं। प्रॉब्लम क्या है, मीडियम आई शेडो ब्रश, मुझे आई शेडो ब्रश बहुत सारे मिले यहाँ से यहाँ तक के। इन सभी में आप देखोगे फ्लैट ब्रश सभी हैं। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, सभी ब्रश फ्लैट ब्रश है। यार फ्लैट ब्रश हम इतना लेकर क्या करेंगे, मतलब दिया तो है आई शेडो ब्रश ही, लेकिन ये देखिए, देख रहे हैं ना फ्लैट, ये देखिए फ्लैट। तीसरा दिखाती हूँ, ये फ्लैट ही है ये भी। बाद फ्लैट, ये हमारा है sponge brush, sponge sponge applique applicator, sponge applicator, sponge applicator है ये। और ये कौन सा ब्रश है? Short eye shadow brush, eye shadow brush, ये थोड़ा सा पेंसिल टाइप का है। और
बाबू
ये भी देखिए फ्लैट ब्रश है, देखा, मतलब जितने भी आपको इसमें ब्रश मिल रहा है फ्लैट ब्रश, पफी ब्रश मुझे कहीं नहीं मिला है। जिस तरीके से मेरा पफी ब्रश मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए पफी ब्रश इसी तरीके का होता है, बट छोटा होता है, अगर कम है तो इतना रहेगा, लेकिन बट पफी तो रहेगा ना। इसमें आपको कहाँ से पफी ब्रश दिख रहा है कोई आप बताइए। मैं सारे आई शेडो ब्रश आपको दिखाती हूँ।
रख दो।
ये देखिए,
नहीं
ये देखिए, इसमें कहीं आपको पफी ब्रश नजर आ रहा है? देखिए आप, नहीं नजर आ रहा यार। मैं, मुझे पफी ब्रश ज्यादा चाहिए था क्योंकि हमें ब्लेंडिंग का ज्यादा काम रहता है। और इसकी क्वालिटी ओके ओके अच्छी है, अगर आप बाय करना चाहते हैं तो ले सकते हैं। But eye shadow brush, eye shadow brush सब में लिखे हुए हैं और ठीक है, ओके है, बट अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो, बहुत ही अच्छा है। बट इसमें आपको ब्लेंडिंग ब्रश नहीं मिलेगा क्योंकि आपको मेरे ख्याल से अगर जो, जो इनसे ब्लेंड कर लेता अच्छी बात है, लेकिन मेरे ख्याल से मुझे ब्लेंडिंग ब्रश ऐसे पसंद है। सॉरी ये तो मैन ब्रश है, ऐसे ब्रश हैं, ये देखिए ऐसे ब्रश ब्लेंडिंग ब्रश होते हैं तो अच्छा लगता है। और आप देखिए इनमें मैं इसको लगाऊंगी तो ये देखिए पता चल रहा है ना कि ये ब्लेंडिंग ब्रश और ये सारे फ्लैट ब्रश जो आपके आई के काम आ सकते हैं, आई में बहुत सारे ब्रश लगते हैं, तो आप इन्हें बाय कर सकते हो, अच्छा है, लेकिन आपको ब्लेंडिंग ब्रश अलग से लेना पड़ेगा। और इसमें कॉन्टोर ब्रश, ये देखिए कॉन्टोर ब्रश ये है, और ये आप जब कॉन्टोर करोगे ना तो काफी ज्यादा स्मूथ है। ये कॉन्टोर को थोड़ा सा हार्ड होना चाहिए ना, थोड़ा सा जस्ट हल्का सा, बहुत ज्यादा सॉफ्ट है ये देखिए। अगर आपको सॉफ्ट ब्रश पसंद है तो आप ले सकते हो।
तो बस इतनी छोटी सी रिव्यू थी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। ब्रश अच्छा है, प्राइस के हिसाब से अच्छा है, बस इसमें मुझे पफी ब्रश नहीं समझ में आ रहा है। अगर आप बाय करना चाहते हो तो मैं लिंक दे दूंगी, आप ले लीजिएगा, ठीक है। अगर आप देखना चाहते हो कि मैं कौन सा ब्रश यूज करती हूँ, मैं कौन सा पर्सनली यूज करती हूँ, तो बोलिएगा, वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी, ओके।